Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किसी भी शेप का अगर आप कोई गला बनाना चाहते हो तो आप उसे कैसे बना सकते हो, वो भी बिना बुकरम या बिना कैनवास के। तो दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है और आज की वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास एक ये शॉर्ट टॉप है और ये देखिए आपको इसको मैं खोल के दिखा देता हूँ इस प्रकार से। अब इसके अंदर हमने बनाना है गला और गला भी बनाना है बिना बुकरम के। तो दोस्तों बिना बुकरम के आपको गला कैसे बनाना है, ये देखिए हम जैसे एक नॉर्मल जब बुकरम पे कटिंग करते हैं गले की, सेम उसी प्रकार से आपको जिस भी शेप का गला बनाना है उसकी आपको ड्राफ्टिंग करनी है। तो ड्राफ्टिंग के लिए फ्रेंड्स ये देखिए जैसे सूट है इसको डबल कर रखा है मैंने। गला जितना भी आप चौड़ा रखना चाहते हो, जैसे मान लीजिए अगर आपने गला बनाना है पाँच इंच का, तो दोस्तों पाँच का आधा कितना होता है, वो होता है ढाई। आप ढाई इंच पर निशान लगा सकते हो। अगर गले की चौड़ाई आप ज़्यादा रखना चाहते हो तो उसकी जैसे मान लीजिए अगर आप छः इंच का गला रखना चाहते हो तो आपको गला लेना है, वो लेना है यहाँ से टोटल छः इंच का। तो दोस्तों एक जो मीडियम साइज़ का गला होता है वो पाँच साढ़े पाँच इंच के करीब ही होता है। तो ये देखिए यहाँ से मैं एक निशान लगाऊंगा, वो लगाऊंगा मैं ढाई इंच पर, ये देखिए। और इस ढाई इंच के निशान को बिल्कुल सीधा आपको लेकर आना नीचे इस प्रकार से स्केल की मदद से। और फ्रेंड्स एक जो सामान्य तौर पे गला जो होता है, गले की जो गहराई होती है वो होती है तैयार साढ़े छः इंच। तो ये देखिए आधा इंच तो ऊपर मार्जिन में चला जाएगा, तो यहाँ से टोटल लेते हैं हम साढ़े छः इंच, या फिर आप इसे टोटल सात इंच भी रख सकते हो। ये देखिए सीधा निशान लगाना है। तो अब दोस्तों हमारा जो एक सांचा है वो तैयार हो चुका है। अब फ्रेंड्स इस सांचे के अंदर जो भी शेप का आप गला बनाना चाहते हो वही आप इसके अंदर शेप दे सकते हो। मान लीजिए अगर आपको बनाना है पान गला, तो पान गला बनाना बिल्कुल आसान है। देखिए इस पॉइंट से आपको जिस प्रकार से हम बुकरम पे मार्किंग करते हैं इस प्रकार से यहाँ पर आपको करनी है मार्किंग। ये देखिए ये आपको हल्की हल्की मार्किंग दिख रही होगी, इसको थोड़ा मैं डार्क कर देता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से पान गले की मैंने इसके अंदर वो जो है मार्किंग कर दी है। अब मैं इसकी करूँगा यहाँ से कटिंग, ये देखें। अब फ्रेंड्स इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। इस प्रकार से ये देखिए ये पान गले की जो है इसके अंदर शेप बन चुकी है। अब फ्रेंड्स इसे बनाना कैसे, अब देखिए इसके लिए आपको करना क्या है। अब आपको एक लेना है एक्स्ट्रा कपड़ा सेम इसी कलर का, ये देखिए। अब इस कपड़े को दोस्तों आपने रखना है इस प्रकार से डबल, ठीक है, और इसको रखना है इस प्रकार से इसके ऊपर, ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर रखना है। यहाँ पर आपको सेम इसी प्रकार से मार्किंग करनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मार्किंग करने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो मार्किंग है इस मार्किंग से आपको आगे की तरफ निशान लगाना है डेढ़ इंच पर, ये देखिए इस प्रकार से।
अब फ्रेंड्स ये जो मैंने डेढ़ इंच वाला निशान लगाया है, यहाँ पर आपको करनी है कटिंग। और ये वाला जो निशान है इसकी भी मैंने कटिंग कर ली है। अब फ्रेंड्स इस प्रकार से आपके सामने एक ये बिल्कुल गले के शेप की पट्टी निकल के सामने आएगी। अब इस पट्टी के अकॉर्डिंग ही आपको गला है वो बनाना है। तो दोस्तों गला जो है कैसे बनेगा वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए जिस तरह से इसका मैंने गला काटा है सेम उसी प्रकार से इसकी जो मैंने ये पट्टी भी काट ली है। लेकिन ये जो पट्टी है इसकी चौड़ाई मैंने थोड़ी फालतू क्यों रखी है। अब देखिए दोस्तों करना क्या होगा, सबसे पहले आपको इस तरफ से ये देखिए पट्टी जो एक तो अंदर से एक बाहर से, बाहर वाली तरफ से आपको इसे आपको लगभग इतना आधा इंच के करीब फोल्ड करना है और इसे मशीन के साथ आपको बहुत आसान तरीके से सिलाई लगानी है। तो दोस्तों सिलाई लगानी कैसे, इसके लिए चलते हैं ये मशीन पर। फ्रेंड्स इस सिलाई को बिल्कुल ढीले हाथ से आपको लगाना है, यानी कपड़े को खींचना नहीं है। अगर ज़्यादा कपड़े को खींचोगे तो कपड़े में झोल आ जाएगा। अब ये देखिए इसको इस प्रकार से यहाँ पर फोल्ड करना है। तो फ्रेंड्स बाहर की तरफ से मैंने सिलाई लगा ली है। अब देखिए इसको करना क्या है आपको, अब इसको रखना है सूट को आपको सीधा और इसे इस प्रकार से रखना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर मिलाते हुए, वैसे बिल्कुल बराबर ही है क्योंकि हमने बिल्कुल एक एक निशान नाप तोल के इसकी कटिंग करी है, बिल्कुल बराबर ये इस प्रकार से आएगा। अब फ्रेंड्स आपको करना क्या है, ये सेंटर से सेंटर मिलाते हुए आपको यहाँ से आधा इंच का सिर्फ मार्जिन लेना है और इस प्रकार से सीधी सिलाई इस पर लगानी है। सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने के बाद अब आपको देखिए यहाँ पर लगाना है कट, जहाँ पर इसका कॉर्नर है बिल्कुल बीच में सेंटर में कट इतना ही लगाना है कि सिलाई ना कट जाए। ये देखिए, और जहाँ पर भी इसमें गोलाई है, गोलाई वाली जगह पे भी आपको कट लगाना है। ये देखिए इस प्रकार से कट लगाते समय बस इस चीज़ का ध्यान रखें कि सिलाई आपकी ना कटे। और फ्रेंड्स ये कट इसलिए लगाने ज़रूरी होते हैं, चाहे आप गला बुकरम से बना रहे हो या फिर बिना बुकरम से बना रहे हो, गले की एक शेप देने के लिए ये कट ज़रूरी है। अगर आप कट नहीं लगाओगे तो कपड़े में इसमें खिंचाव नहीं आ पाएगा। अब दोस्तों करना क्या है आपको, ये देखिए अब ये जो पट्टी है इस पट्टी पे आपको इस प्रकार से देखिए नाखून से हल्का हल्का सा प्रेस करना है। ये देखिए जैसे इसको मैं कर रहा हूँ। और प्रेस करने के बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो इसके ऊपर सिलाई भी लगा सकते हो। कैसे, ये देखिए इस मार्जिन पे यहाँ पे सिलाई लगा सकते हो। अगर सिलाई नहीं लगाना चाहते तो इसे आप ऐसे के ऐसे ही अंदर की तरफ रखते हुए, ये देखिए मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, इसके ऊपर आप प्रेस कर सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से अंदर की तरफ चला जाएगा और बहुत आसानी से आपका जो पान गले वाली शेप इसके अंदर आ जाएगी। लेकिन दोस्तों अगर इसके ऊपर आप चाहें तो सिलाई लगाना चाहते हैं, वो सिलाई कैसे लगेगी, आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए, फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो मार्जिन था इसको मैंने अंदर की तरफ कर लिया है। अब आपका जो गला है आराम से इसकी जो शेप है एकदम प्रॉपरली बन जाएगी। ये देखिए, और इसके ऊपर अब आप अच्छी तरह से प्रेस कर लें और प्रेस से एकदम गला आपका ये बैठ जाएगा। दोस्तों प्रेस करके एक बार आपको मैं दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स अब देखिए प्रेस इसकी कैसे करनी है आपको, पहले इसको सीधा इस प्रकार से प्रेस कर लें और ये जो गला हमने बनाया था इसको इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। ये देखिए सिलाई लगाने से क्या है, इसकी जो प्रॉपर शेप आसानी से बन जाती है। ये देखिए तो फ्रेंड्स, ये देखिए इस प्रकार से ये जो सारा का सारा जो मार्जिन है, ये जो पट्टी है इसकी, वो अंदर की तरफ आ गई है। अब इसमें आप अपनी यहाँ पर तुरपाई कर सकते हो और तुरपाई करने के बाद दोस्तों ये जो गला बिल्कुल रेडी है। और दोस्तों इसी तरीके से आप किसी भी प्रकार से बिकन binabukaram से गोल गला, चौकोर गला, पान गला बहुत आसानी से बना सकते हो। और ये जो गले दोस्तों हमेशा ट्रेंडिंग में रहते हैं। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.